Hello friends, welcome to my channel. और आज मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ umbrella Plazo की कटिंग और Stitching, क्योंकि मैंने एक वीडियो शेयर किया था umbrella Plazo का, तो उसमें मुझे बहुत सारे मैसेज आ रहे थे डाउट के, तो फिर मैंने सोचा आज मैं फिर से जो है ये umbrella Plazo की कटिंग और Stitching का वीडियो शेयर कर दूँ। और ये दो मीटर कपड़ा है, दो मीटर में दो इंच एक्स्ट्रा जो है शॉप वाले खुद ही दे देते हैं। तो इसको सबसे पहले ट्रायंगल शेप में हमने रख लिया और अब हमें लेनी है Plazo की लंबाई। तो Plazo की लंबाई हमें सिर्फ एक चीज़ का ध्यान रखना है कि हमें ना ये जो बंद वाली साइड है वहाँ से नहीं लेनी है, कि जो हमारी ओपन वाली साइड है इसमें एक साइड बंद होगी और दो खुली होगी। यहाँ से हमें जो है Plazo की लंबाई लेनी है। ये एक साइड बंद है और दो साइड हमारी ओपन है, और जो बिल्कुल पूरी बंद वाली साइड है यहाँ से हमें लंबाई नहीं लेनी है, इस साइड से हमें लंबाई लेनी है। और अब मैं ले रही हूँ कमर, और कमर जितनी आपकी कमर है उसमें आप दो इंच एक्स्ट्रा रख लीजिए। और इस तरह से हमें अब ना गोलाई में निशान लेना है। ये देखिए ऊपर से इंची टेप एक जगह रख के हम दोनों साइड इस तरह जितनी हमारी लंबाई है ना दोनों साइड पहले ले लेंगे, फिर हम इसको ना राउंड शेप में निशान लगाएंगे। ये देखिए इस तरह से ऊपर से एक जगह ही हमें इंची टेप रखना है और नीचे को हम जो है इंची टेप को घुमाते जाएंगे और इस तरह से हम इसमें राउंड शेप बना लेंगे। थोड़ी सी राउंड शेप इसमें आती है। और अब हम इसके बाद जो है Plazo की लंबाई लेंगे। तो सबसे पहले ऊपर जो हमारी इलास्टिक आएगी तो वो मैं कपड़े के हिसाब से लेनी होती है, मैं ले रही हूँ इसमें पाँच इंच, क्योंकि इलास्टिक में मुड़ेगा भी और सिलाई भी आएगी। उसके बाद फिर नीचे को हमारी जितनी लंबाई है ना उतनी हम रख लेंगे। ऊपर मैंने पाँच इंच जो है इलास्टिक के लिए बेल्ट के लिए रखा और नीचे को फिर जितनी हमारी लंबाई है उतनी हम रख लेंगे। और ऊपर से इंची टेप एक जगह हम रखेंगे और फिर इंची टेप को घुमाते हुए उसी लंबाई में हमें जो है ना ऐसे फिर निशान बनाने हैं। तो इसी तरह से ये देखिए नाप नाप के मैं जो है निशान मैंने गोलाई में ये देखिए निशान जो है लगा लिए हैं। और अब हम इसका लेंगे आसन। आसन की गोलाई के लिए मैं यहाँ पे ढाई इंच की गोलाई इधर ऐसे देने के लिए रख रही हूँ। ये देखिए इस तरह से ये ढाई इंच का मैंने रखा। और अब हमें आसन रखना है, तो आसन पाँच इंच का हमें ध्यान रखना है कि हमने पाँच इंच जो है ना इलास्टिक के लिए ऊपर रखा है। उसके बाद फिर हमें जो है ना आसन लेना है, तो मैं ये पंद्रह इंच में ले रही हूँ। जितना आपका आसन है उसके हिसाब से आप ले सकते हैं। तो अब इसमें हम जो है ना आसन की गोलाई दे लेंगे। ये देखिए इस तरह से इसमें जो है आसन की गोलाई देनी है और ज़्यादा डीप गोलाई इसमें नहीं देनी है, हल्की सी ही हमें देनी है। अब इसको हम जो है कट कर लेंगे इस तरह से। ये बंद वाली साइड को भी अब हम ओपन कर लेंगे और नीचे राउंड शेप में भी कट कर लेंगे। तो ये देखिए अभी मैं इसका आसन इस तरह से कट कर रही हूँ और एक साइड जो हमारी बंद आती है इसको भी अब हम ओपन कर लेंगे, कट कर लेंगे इसको भी यहाँ से। तो ये देखिए अब मैंने इसको कट कर लिया है और नीचे से हमारा थोड़ा सा जोड़ आता है, क्योंकि मैंने इलास्टिक ना के लिए ऊपर पाँच इंच रखा है तो नीचे से ना थोड़ा सा ही आएगा।
तो ये देखिए, इसी जो हमारा ये कपड़ा यहाँ से बचता है, यहीं से मैंने उठा के सीधे से सीधा मिलाया और नीचे राउंड शेप के लिए रखा है। तो ये देखिए, इसको ऊपर मैंने फोल्ड कर लिया था। अब इसके बराबर जो हमारा एक पीस में ही आता है ये, तो ये देखिए मैंने इसको अब कट कर लिया है। और सबसे पहले मैं इसी को जॉइंट कर लूँगी क्योंकि बाद में फिर कंफ्यूजन हो जाता है जोड़ने में। तो देखिए ये कट हो चुका है और अब मैं सबसे पहले जो हमारे ये दो पीस आते हैं ना, इसको मैं जोड़ लूँगी इस तरह से। आप चाहे इलास्टिक लगाने के लिए जो बेल्ट हमारी बनेगी उसको बाद में काटें, पहले ये वाला जोड़ लें क्योंकि इस तरह से ये अच्छे से जुड़ जाता है। इस तरह से हमें इसको जोड़ना है सीधे से सीधा मिला के। ये देखिए मैंने इसको जोड़ लिया है और ये इतना हमारा छोटा सा जोड़ आया है, ज़्यादा नहीं है। इसमें नीचे से ज़्यादा तो फोल्ड हो जाएगा, तो बिल्कुल छोटा सा इधर हमारा जो है ना ये जोड़ आया है। और अगर आपका कपड़ा दो मीटर से ज़्यादा है तो और भी अच्छे से आपका आ जाएगा। और हमारी जो ऊपर ट्रायंगल में और नीचे थोड़ा बहुत बचा है उसमें से अब हम जो है ना ऊपर कमर की जो हमारी बेल्ट आएगी इलास्टिक की वो ले लेंगे। तो ये देखिए इस तरह से नाप के हम इसकी इलास्टिक ये देखिए मैंने ले ली है। इसके जितना हमारा ये कमर से हमने काटा था ना उतना ही हमें लेना है बराबर। तो ये देखिए इसको हम इस तरह से जॉइंट कर लेंगे। मैंने इसको जोड़ लिया है दोनों पीस को। अब इस तरह से सीधे से सीधा मिला के हम रखेंगे और अब इसमें हम आसन में दोनों साइड पहले सिलाई लगा लेंगे। तो इस तरह से, और ये देखिए इसको मैंने जोड़ लिया है। ये देखिए आसन में मैंने सिलाई लगा ली है। अब हम नीचे से फोल्ड करेंगे जहाँ से हमारी मूरी होती है, इसको हम इस तरह से फोल्ड कर लेंगे। फिर इसमें एक सिलाई जो हमारी आती है इस तरह से ये हमें लगा लेनी है और फिर हमें लगानी है इसमें इलास्टिक। बस यही काम हमारे अब बचते हैं। तो मैंने इसमें अब नीचे से भी सिलाई लगा ली है फोल्ड करके। और ये देखिए, और ये गुलाई में ही हमारा फोल्ड होता है, थोड़ा थोड़ा सिलाई लगा के आप इसको फोल्ड कर लें। अब हमें लगानी है इलास्टिक। तो इलास्टिक जितनी आपकी कमर है आप उसमें ना दो इंच कम करके लें और फिर इलास्टिक को इस तरह से एक के ऊपर एक रख के ना पहले इलास्टिक को आप जो है जोड़ लें। देखिए इलास्टिक में इस तरह से मैं एक के ऊपर एक रख के सिलाई इसमें लगा रही हूँ और फिर इसमें हम इस तरह से इलास्टिक को स्टिच करेंगे। ये देखिए इसमें आगे को ना हम सिलाई जो है इस तरह से लगाते रहेंगे और पीछे को जो है चुन्नट आती रहेगी, इलास्टिक को हम खींचते रहेंगे। बहुत आसानी से इस तरह से ना इलास्टिक लग जाती है। ये देखिए ऐसे हम सिलाई जो है लगाते रहेंगे और कपड़े को हम इस तरह से जिसमें चुन्नट जो है डालते रहेंगे और इसी तरह से हमारी जो इलास्टिक है ना बहुत अच्छे तरीके से लग जाती है। और प्लीज़ फ्रेंड्स, अगर आप मेरी वीडियो में फर्स्ट टाइम विजिट कर रहे हैं ना, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ में बने बेल आइकन को भी प्रेस कर लें ताकि आपको मेरे आने वाली वीडियो नोटिफिकेशन है ना जल्दी से मिल जाए। तो ये देखिए इलास्टिक अब हमारी लग चुकी है और इसको ना हम खींच के फिर यहाँ पे एक या दो सिलाई जो है आप लगा सकते हो और हमारा circular plazo, umbrella plazo बन के तैयार है।
और इसमें कोई भी अभी भी आपको कोई भी डाउट है तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हो। और वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। ऐसे ही और कई वीडियो देखने के लिए चैनल को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। And thanks for watching. और अब मिलेंगे नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।